नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज एक छोटा सा चैप्टर्स हम दे रहा है, तो जिसका मेन टॉपिक है जो क्लिप माइक्रोफोन, क्लिप माइक्रोफोन से हम लोग कैसे रिकॉर्ड करेंगे। तो दो टाइप का है बेसिकली क्लिप माइक्रोफोन, आप लोग तो जानते ही हो, इस टाइप का दिखने में होता है क्लिप माइक्रोफोन। अमेज़न में मिलता है, बहुत सारा जगह जगह में मिलता है, बहुत सारा जो शॉपिंग ऑनलाइन शॉपिंग जो जगह है सब सब जगह में मिलता है, शॉप शॉप क्लूज में मिलता है, अमेज़न में मिलता है, आ, आप जाओगे तो इसमें भी फ्लिपकार्ट में भी मिलेगा। तो ये ये लेने का बाद बेसिकली क्या है, ये जो ये जो माइक्रोफोन है, ये माइक्रोफोन का देखिए तीनों मतलब थ्री जैक जैक का जो थ्री पॉइंट फाइव एम एम जो जैक है उसका माथा में तीनों ब्लैक कलर का सर्कल है। तीनों का मतलब है, मतलब ये कंप्यूटर में, लैपटॉप में भी चलेगा, मतलब ये लैपटॉप कंफर्टेबल है। और इसको लेके अगर हम लोगों को डेस्कटॉप में करना है, डेस्कटॉप में करना है मतलब जिसका पास लैपटॉप नहीं है, जिसका पास डेस्कटॉप है, तो डेस्कटॉप में ये लेके और विदाउट एनी sound card कैसे रिकॉर्ड करेगा, कैसे रिकॉर्ड करना है तो उसके बारे में बोलेंगे। और जिसका पास आ, sound card है और sound card में वो यूट्यूब में कुछ करना चाहते हैं, मतलब अपना वीडियो खुद डालना चाहते हैं, तो उसके बारे में भी हम लोग हम लोग थोड़ा बातचीत करेंगे। तो ये तीनों टाइप का जो जैक होता है, ये अगर लैपटॉप में अब हम लोग लगाएंगे तो लैपटॉप में बहुत अच्छा अच्छा तरीके से रिकॉर्डिंग हो जाएगी और स्टूडियो रिकॉर्ड होगा। और ये अगर डेस्कटॉप में करेंगे, मतलब एक होता है लैपटॉप, छोटा सा लैपटॉप होता है तो इसका इधर एक पॉइंट होता है, एक ही पॉइंट होता है। और जिसका लैपटॉप में दो अलग अलग पॉइंट है तो दो अलग अलग मतलब एक माइक्रोफोन के लिए, एक हेडफोन के लिए सुनने के लिए, तो इसमें भी आप लोगों को लेफ्ट रिकॉर्डिंग करना पड़ेगा। क्योंकि क्या है, ये तीनों सर्कल वाला जो जैक है, मतलब तीनों ब्लैक कलर वाला जो जैक है, वो जैक जब आ, एक पिन वाला में घुसेगा तब वो ठीक से फिट हो जाएगी। मगर दो पिन मतलब दो डिवाइडेड, बहुत सारा पुराना लैपटॉप है जिसमें एक पिन नहीं है, उसमें अलग से दो अलग अलग करके दिया हुआ है, दो अलग अलग करके, मतलब एक रिकॉर्डिंग के लिए उसका रेड कलर का होगा और दूसरा एक है सुनने के लिए जिसका ग्रीन कलर का होगा। हो गया। तो ये अगर लैपटॉप में, इस टाइप का लैपटॉप में अगर हम लोग करेंगे जिसका पास दो दो ए है, मतलब जो दो पॉइंट है, तो उसके लिए हम लोगों को एक मोनो ट्रैक लेना पड़ेगा।
मोनो ट्रैक लेके इसको लेफ्ट करना पड़ेगा। और इधर जो sound card है, डिवाइस सेटअप का अंदर जो हम लोगों को sound card है, तो अगर sound card है, sound card के बारे में बाद में आ रहा है, तो अगर जिसका पास sound card नहीं है तो ASIO फॉर ऑल चूज करना पड़ेगा। ASIO for all version two इसको सिलेक्ट कर देने का बाद इसको देखने में कैसा है, A S I O for all, A S I O full duplex, इसको देखने में देखिए इसमें दिखाएगा आ, कौन सा कौन सा audio ड्राइवर अभी इंस्टॉल किया हुआ है। तो आ, ये है ASIO, ASIO DirectX full duplex का मतलब क्या है, हम लोगों को लैपटॉप का, लैपटॉप का अंदर जो साउंड है वो साउंड, वो साउंड का, वो साउंड से recording होगा, मतलब एक्सटर्नल कोई साउंड से recording नहीं, एक्सटर्नल, एक्सटर्नल कोई sound card से recording नहीं होगी। तो इसके लिए क्या है, वो उसमें 3.5 mm का जैक लग जाएगी। तो 3.5 mm जैक लग, जैक लग जाने का बाद इसको लेफ्ट करना पड़ेगा। ये आप लोगों को ये स्टूडियो अगर करोगे, अगर इसको मॉनिटर ऑन करोगे तो ये आएगा नहीं, मतलब साउंड आएगा नहीं। अगर मॉनिटर ऑन करो तो इधर ब्लिंक नहीं होगी, क्योंकि क्या है वो थ्री पिन वाला है। थ्री पिन वो अगर टू पिन वाला होता तो हो जाता स्टूडियो में, ठीक है। तो क्लिप माइक्रोफोन जितना सारा है सभी का थ्री पिन वाला ही है, टू पिन वाला नहीं है। देखिए थ्री पिन, थ्री पिन वाला है, मतलब इसका चार कनेक्शन है। आ, दो ए, एक कनेक्शन है वोकल का, मतलब माइक्रोफोन का, और दो कनेक्शन है सुनने का, और एक है नेचुरल नॉर्मल न्यूट्रल। तो ये 3.5 mm का क्लिप माइक्रोफोन जैक है, ये यूट्यूब के लिए बहुत ही अच्छा है। मतलब आप लोग यूट्यूब में चैनल अगर बना रहे हो, चैनल कर रहे हो, तो उसमें ये बहुत काम का चीज़ है। और देखिए इसका जो कन्वर्टर है, मतलब इस ये, ये जो छोटा वाला जो कन्वर्टर है, तो इसमें देखिए ये थ्री पिन से वन पिन में जा रहा है। तो इसीलिए हम बोल रहे हैं बेसिकली क्या है, जब हम लोग करेंगे थ्री पिन वाला, मतलब लैपटॉप में करेंगे, तब हम लोगों को लेफ्ट कर देना पड़ेगा। और जब हम लोग sound card में करेंगे, जैसे कि ये लैपटॉप का साथ यूएसबी से एक sound card जुड़ा हुआ है, ठीक है, इसमें एक इनपुट है, इसमें एक इनपुट है, तो हम लोगों को कन्वर्टर यूज करना पड़ेगी। मतलब ये जो छोटा वाला 3.5 mm जैक है, इसका ऊपर से कन्वर्टर लगाना पड़ेगा जो 6.5 होगा, 6.5, तो ये, ये इसका अंदर ये घुस जाएगा, मतलब मिडिल में कन्वर्टर है। तो देखिए इस, इस टाइप का होगा। तो ये क्लिप आपका कॉलर में लग जाएगी, और इसको जब लगाओगे देखो ये ऊपर का जो है कनेक्शन, ये सिंगल कनेक्शन है, ये मोनो कनेक्शन है, और नीचे का देखो तीनों पिन अलग अलग है। तो ये अगर ये लगाना है तो लेफ्ट करना पड़ेगा, ये लगाना, लगाना है तो इसको भी लेफ्ट करना पड़ेगा। इसको लेफ्ट नहीं है, मतलब जस्ट आप, आपको एक मोनो ट्रैक लेना पड़ेगा और लेफ्ट कनेक्शन है, मतलब इसमें अगर लगाओगे तो लेफ्ट होगा और इसमें अगर लगाओगे तो राइट होगा। तो ये बहुत ही ध्यान से करना चाहिए, क्योंकि अगर स्टूडियो हो जाएगी कोई साउंड आपका नहीं आएगी। अभी आ रहा है जिसका पास लैपटॉप है, इस टाइप का लैपटॉप है, एक ही पॉइंट है, एक ही पॉइंट है। तो एक ही पॉइंट अगर होगा जिसका पास, मतलब इसमें अगर चार पिन का घुस जाएगा, मतलब तीनों ब्लैक और नॉर्मल एक न्यूट्रल, चार पिन घुस जाएगा, तभी वो स्टूडियो ट्रैक ले सकता है। तभी वो स्टूडियो ट्रैक लेगा तो उसमें मॉनिटर बटन को इनेबल कर देने से वो उसको आ, मतलब मॉनिटर मिलेगा और उसको मतलब साउंड भी मिलेगा, आवाज़ भी मिलेगा, सब कुछ भी कर, सब कुछ कर सकता है। ये हो गया तीसरा बात। लास्ट जो हम लोग देखेंगे तो क्या है, ए ए एस आई ओ जब हम लोग सिलेक्ट करेंगे ना, तब हम लोगों को sound card जो है वो sound card को इनेबल कर देना पड़ेगा। मतलब ए एस आई ओ का अंदर आप लोग अगर जाओगे तो ए एस आई ओ अगर सिलेक्ट करोगे तो उसका उसका जो पैनल खुल जाएगा, उसका एडवांस में जाना पड़ेगा। एडवांस में जाके उसको चूज करना पड़ेगा हम लोगों को अभी लैपटॉप में कौन सा ड्राइवर इंस्टॉल है, जैसे कि रियल टेक हो सकता है, रियल टेक साउंड ड्राइवर, इस टाइप का ड्राइवर बहुत सारा लैपटॉप में है, तो वो वो साउंड साउंड ड्राइवर लेके, मतलब वो sound card का सपोर्ट लेके आप लोग कर सकते हो। और नहीं तो ये जो है, ये जो आपका एक्सटर्नल ड्राइवर है, तो एक्सटर्नल साउंड sound card है, तो उसके लिए आप आप लोगों को जैसे कि हमको इधर से देखिए ये हम चूज़ कर सकते हैं, ये U S one two two M K two एक टास्कम का sound card है। अगर हम चूज़ करेंगे तो टास्कम से भी हम लोग रिकॉर्ड कर सकते हैं। मगर आप लोगों को अगर क्लिप माइक्रोफोन से करना है तो आप लोगों को सही तरीका से करना है, तो कन्वर्टर वाला जैक ले, ले लीजिएगा। मतलब जिसका पास जिसका कन्वर्टर है वही सबसे आ, सबसे अच्छा नहीं, हम ये नहीं बोल रहा सबसे अच्छा है, मगर आप लोगों को सुविधा होगा, नहीं तो फिर से दोबारा कन्वर्टर लगाना पड़ेगा जिसका पास sound card है। और जिसका पास sound card नहीं है उसको देखिए, ये जो क्लिप माइक्रोफोन है ना, ये मोनो वाला है, ये आप ले सकते हो, इसमें चलेगा, मतलब मोनो ट्रैक में चलेगा। ये जो है ये पुराना वाला लैपटॉप में चलेगा, इसमें दो है, इसमें दो दो ब्लैक कलर का है, ये आप लोगों को लिए चलेगा, मतलब स्टूडियो में रिकॉर्ड होगी। ये ये आप लोग लगाओगे तो ओनली वोकल आएगा, स्टूडियो में आएगा। मगर तीन वाला जो है उसमें आ, हम लोगों को जो नया टाइप का लैपटॉप है उसमें ही चलेगा, दूसरा में नहीं चलेगा। ये ध्यान ध्यान से लेना, क्योंकि एक बार ले लेंगे तो क्या होगा, बाद में वो तो चेंज भी नहीं होगा। और जितना कम होता है कॉर्ड्स, कॉर्ड्स का बारे में हम बोल रहे हैं, कॉर्ड जितना कम होगा उतना उसका रेजिस्टेंस, मतलब उस उसका नॉइज उतना कम होगी। मतलब हम ये बोल बोल चा, बोलना चाहते हैं कॉर्ड उतना ज़्यादा लंबा होना नहीं चाहिए, जितना लंबा होगा उसका जो वायर है वायर में थोड़ा सा रेजिस्टेंस हो जाएगी। तो ये कंडेंसर माइक्रोफोन है, बेसिकली ये कंडेंसर है और इधर भी इधर ही लगाना पड़ता है, नॉर्मली कॉलर में लगाना पड़ता है। तो आप लोग शायद देखा है, टीवी में भी दिखाते हैं, तो इस टाइप का यूज़ करोगे तो हो जाएगी। ये हो गया थर्ड बात बात कंप्लीट हो गया। तो अभी हम लोग क्या है, उसका जो recording है वो recording पहले हम लोगों को करके देखना पड़ेगा। नॉर्मली हेलो बोल के इसको इसको गेन ले लेता है, गेन ले लेता है मतलब जब हम लोग मॉनिटर बटन को इनेबल करते हैं, अगर हमारा पास छोटा मोटा कुछ स्पीकर है, हम लोग अगर फ्रंट में रहेंगे तो उसका इतना गेन हो जाता है, मतलब मॉनिटर में फीडबैक आ जाती है। तो इसीलिए हम लोगों को थोड़ा सा इनपुट लेवल को भी कम कर देना पड़ेगा, नहीं तो इनपुट लेवल कम नहीं करोगे तो ये साउंड फट जाएगा, इतना गेन है इसका। तो ये भी दिमाग में रख के सोच समझ के करना चाहिए। तो अगर गेन कम हो रहा है तब ठीक है, तब थोड़ा सा बढ़ा सकते हो, मगर थोड़ा सा दूर से गाना पड़ेगा, क्योंकि जितना फ्रंट में जाओगे तो उतना फीडबैक ज़्यादा आ जाएगी। फीडबैक फीडबैक आ जाने से आ जाने के बाद क्या होगा, वो साउंड का एक बार अगर साउंड फट जाएगा, दूसरा बार उसको आप मतलब उसको आ, किसी भी तरीके से आप लोग ठीक नहीं कर पाओगे। थोड़ा सा कम आने से कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा कम आने से हम लोग थोड़ा सा साउंड को बढ़ा सकते हैं, मगर थोड़ा ज़्यादा हो जाने से कम करके कोई फ़ायदा नहीं है। सो ये आप लोगों को देखना है, ये देख के, क्योंकि ये एक एक इसका हमारा एक सब्सक्राइबर का प्रॉब्लम था इसीलिए दिया है। शायद आप लोगों को बहुत सारा मतलब बहुत सारा लोगों को इस टाइप का प्रॉब्लम हो रही है, तो ये देख के आप लोगों को शायद कुछ मदद मिलेगा। थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video.